पश्चिमी विक्षोभ की सक्रियता के कारण बीते दिन दिल्ली एनसीआर का मौसम सुहाना हो गया। आज भी दिल्ली एनसीआर में आंशिक तौर पर बादल छाए रहने और 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा चलने के आसार बने हुए हैं। इसके साथ कई इलाकों में हल्की बारिश होने का भी अनुमान है। सूत्रों ने कहा है कि soyabean बिजाई और कटाई के मौके पर अफवाहों से तिलहन कारोबार और विशेष रूप से किसानों के हौसले पस्त होते हैं। सूत्रों का मानना है कि ये अफवाह उड़ाने वाले वो लोग हैं जिनके मलेशिया और अर्जेंटीना में प्रसंस्करण संयंत्र हैं और ये नहीं चाहते कि देश तेल तिलहन उत्पादन के मामले में आत्मनिर्भर बने। उत्तर प्रदेश के कृषि मंत्री सूर्य प्रताप शाही ने गेहूं खरीद में किए गए बदलावों पर सफाई पेश करते हुए कहा कि ऐसा सीमांत किसानों को फायदा पहुंचाने के इरादे से किया गया है। प्रत्येक शनिवार को किसानों के लिए लगाए गए 50 क्विंटल अतिरिक्त बेचने की छूट दी जाएगी। हरियाणा सरकार ने अब सस्ते राशन डिपो पर तेल नहीं बेचने का फैसला लिया है। इसके बदले वह अब गरीब लोगों को पैसा देगी ताकि लोग मार्केट से तेल खरीदें। सरकार ने कहा है कि जून 2021 में हैफेड की ओर से sarso तेल उपलब्ध नहीं हो सका है। सरकार प्रति परिवार को 2 लीटर sarso का तेल देती थी, उसके बदले अब 250 रुपए मिलेंगे। खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण विभाग सचिव के अनुसार तेल की कीमतों में इजाफा होने के कारण इंटरनेशनल मार्केट में पाम और सोया तेल महंगा होना है, लेकिन अब राहत की बात है कि इंटरनेशनल मार्केट में तेल की कीमतों में गिरावट आनी शुरू हो गई है। इसलिए उम्मीद है की जा रही है कि sarso समेत अन्य तेल की कीमतें भी खुदरा में नीचे आनी शुरू हो जाएंगी या फिर हो चुकी हैं, लेकिन कीमत बिल्कुल सामान्य होने में थोड़ा समय लग सकता है। संभावना व्यक्त की जा रही है कि दिसंबर तक कीमतें बिल्कुल सामान्य हो जाएंगी। देश में दलहन का उत्पादन घटने से daal की कीमतों में बढ़ोतरी की आशंका है। भारतीय दलहन एवं अनाज संघ IPGA के अनुसार इस साल daal का उत्पादन घट सकता है। कोरोना के कारण इस फसल वर्ष में दलहन फसलों की बुआई पर किसानों का जोर कम रहा है। इसके चलते देश में इस साल मसूर, chana और अन्य दालों सहित दालों की कमी का सामना करना पड़ सकता है। बीते एक साल के दौरान देश में खाने के तेल की कीमतों में काफी तेजी देखने को मिली है। इसका असर तिलहन के दाम पर भी पड़ा है और किसानों को अच्छी कीमत भी मिली है। इसी वजह से देश में इस बार तिलहन की पैदावार बढ़ने का अनुमान है। कृषि मंत्रालय के तीसरे अग्रिम उपज अनुमान के अनुसार soyabean, sarso, मूंगफली की पैदावार में बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है। इस बार मक्का बुआई का रकबा 7 लाख हेक्टेयर से ज्यादा हो सकता है। यह आंकड़ा पिछले साल से 62,000 हेक्टेयर ज्यादा है। कृषि मंत्रालय की तरफ से जारी ताजा आंकड़ों के अनुसार मई के आखिर तक देश भर में 7,85,000 हेक्टेयर से अधिक क्षेत्र में मक्का की बुआई हो गई है। इस बार मक्का की पैदावार 3 करोड़ 2 लाख टन रहने का अनुमान है। पिछले साल 2 करोड़ 87 लाख टन के आसपास रहा था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर इथेनॉल सेक्टर के विकास के लिए एक विस्तृत रोड मैप जारी किया है। इस मौके पर पीएम पुणे में 3 जगहों पर E100 के वितरण स्टेशनों की एक पायलट परियोजना को लॉन्च किया है। सरकार ने मार्च महीने में इथेनॉल को स्टैंड अलोन ईंधन के रूप में इस्तेमाल की मंजूरी दी थी। इसके बाद से तेल कंपनियों को सीधे E100 बेचने की अनुमति मिल गई है। 1 अप्रैल 2025 से 20% वाला ब्लेंडिंग पेट्रोल बिकेगा।
उत्तर प्रदेश के हापुड़ को प्याज उत्पादन का बड़ा केंद्र बनाने की तैयारी है। पहली बार हापुड़ में खरीफ सीजन में भी उद्यान विभाग प्याज की खेती कराएगा। शासन से इसकी मॉनिटरिंग की जाएगी। कृषि वैज्ञानिकों का दल फसल की देखभाल के लिए किसानों को टिप्स देंगे। प्रयास सफल हुआ तो हापुड़ मॉडल प्रदेश भर में लागू होगा और यहाँ प्याज की बम्पर पैदावार होगी।